अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम के इस अध्याय में आप जानेंगे वाउचर नंबरिंग की मैथट्स के बारे में इस वीडियो को हमने दो पार्ट्स में बनाया है जिसमें पहले पार्ट में आपने जाना था वाउचर नंबरिंग की आउटोमाटिक मैथट्स के बारे में और इस वीडियो में हम बताएंगे वाउचर नंबरिंग की अन्य मैथट्स के बारे में इससे पहले वाली वीडियो में हमने Happy Traders नाम की कमपणी में काम किया था और यहां हम एक नई कमपणी ABC Traders ले रहे हैं जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि वाउचर नमबरिंग की पाँच मेथडस होती हैं जिसमें से कि पहली method आटोमेटिक पर काम करना हम बता चुके हैं दूसरी method है automatic-manual override ये पहली और तीसरी method का combination है पहली method हम पहले ही समझा चुके हैं और इस वाली method को समझने के लिए पहले manual method को समझना ज़रूरी है जो कि तीसरी method है इसलिए हम आपको दूसरी method की बज़ाए तीसरी method यानि manual के बारे में पहले समझा रहे हैं और इसके बाद फिर हम दूसरी method समझेंगे तो चलिए शिरू करते हैं यहाँ सबसे पहले हम sales voucher open कर लेते हैं यह देखिए sales voucher open हो गया है चुँकि हमने इस company में अभी तक एक भी sales voucher नहीं बनाया है इसलिए यहाँ पर voucher number में वना रहा है अब जैसे जैसे हम sales voucher बनाते जाएंगे voucher number एक के बाद 2, 3, 4 इस तरह से automatically आते जाएंगे अब यदि हम इन voucher number 1, 2, 3 को बदल कर कुछ और करना चाहें तो अभी हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि tally में by default voucher number की automatic method selected होती है पर यदि आप इस पर अपना control रखना चाहते हैं यानि manually कोई सा भी voucher number टाइप करना चाहते हैं तो उसके लिए voucher numbering की method को automatic से बदल कर manual करना होगा और ऐसा करने के लिए voucher type alteration screen पर जाना होगा अभी हम gateway of tally पर हैं voucher type alteration screen पर जाने के लिए alter पर जाएं और फिर voucher type पर जाएं यहां से वो voucher type select करें जिसमें आप alteration करना चाहते हैं हम cells select कर रहे हैं अब हम enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यह देखें यहां voucher numbering की 5 methods दिखाई पड़ रही हैं इसमें से हम manual select कर रहे हैं यह देखें इसे select करते ही नीचे एक नया option prevent duplicates आ गया है हम इसे yes कर रहे हैं इसे yes करने से क्या होता है यह हम आपको आगे बताएंगे अब हम इसे save कर लेते हैं चलिए अब हम cells voucher पर चलते हैं और कुछ voucher बना कर देख लेते हैं यहां आप देख सकते हैं जब voucher numbering की automatic method selected थी तो यहां पर voucher number अपने आप ही आ रहा था पर अब चुकि हमने manual method ले ली है तो यहां पर voucher number हमको manually type करना होंगे अब चुकि यह हमारा पहला invoice है तो यहां पर हम voucher number one type कर रहे हैं अब पूरा voucher बना लेंगे यह देखे हमने पहला voucher create कर लिया है अब दूसरा voucher बनाने के लिए भी यहां हमें अगला voucher number type करना होगा यानि अब सारे voucher के numbers हमें manually ही type करने होंगे हमने one और two number voucher बना लिये हैं अब यदि हम गलती से फिर से दो number type करके आगे पढ़ते हैं तो देखिए एक error आ रही है duplicate voucher number यानि आप इस number का voucher पहले ही बना चुके हैं और यह error इसलिए आ रही है क्योंकि हमने manual method को select करते समय prevent duplicates option को yes किया था यदि हमने इस option को no ही रहने दिया होता और हम पहले से बने हुए voucher number का ही कोई और voucher बनाते तो इस तरह की warning नहीं आती और voucher भी save हो जाता जैसे हमने 5 number का voucher बना लिया है और गलती से फिर से 5 number का voucher बनाने जाएंगे तो वो आसानी से बन जाएगा पर accounting के principle के हिसाब से एक ही number की दो बिल नहीं हो सकती इसी समस्या से बशने के लिए हमें prevent duplicates option को yes रखना चाहिए यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें यदि आपने manual method select कर ली है और prevent duplicates option को enable नहीं किया और कुछ voucher बना लिये है तो उसके बाद यदि आप इस option को enable करना यानि इसको yes करना चाहेंगे तो वो enable नहीं होगा इसलिए manual method select करते ही इस option को जरूर enable कर लें चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ अनने बातों को समझने के लिए हमने इसके पहले पार्ट में happy traders में जो काम किया था उसे open कर लेते हैं और इसमें voucher type alteration screen पर चलते हैं यह देखिए इसमें हमने automatic method उप्योग की थी और कुछ voucher भी बना लिये थे अब यदि हम इस method को बदल कर manual select करते हैं तो इस तरह का message आएगा इस message का अर्थ यह है कि यदि आप voucher numbering की जो method है उसे change करते हैं तो अभी तक जितने भी transactions record हो चुके हैं उन सभी के voucher number पर इसका प्रभाव पड़ेगा हम इस message को ignore करते हुए yes कर लेंगे यह देखिए अब हमारा cursor prevent duplicates option पर नहीं आ रहा है इसका मतलब है अब हम इस option को चालू नहीं कर सकते हम इस changes को save कर लेते हैं और day book पर चलते हैं देखिए इस change का प्रभाव यह हुआ कि हमने इस financial year में जतने भी voucher बनाए थे उन सभी के voucher number हट गए हैं यानि सारे voucher में से voucher number वाली field blank हो गई है यहाँ एक बात का और ध्यान रखें कि इस तरह के changes करने पर यदि आपने पिछले वर्षों में भी इस company में काम किया होगा तो उनके voucher number भी चले जाएंगे इस problem का हल यह है कि आप अपनी company में एक नया voucher type जैसे की sales, manual या अन्य किसी नाम से बना ले और उसमें numbering method automatic के स्थान पर manual सिलेक कर ले और फिर उसमें voucher बनाए नया voucher कैसे बनाते हैं यह हम आपको अपनी वीडियो number 91 voucher type and voucher class में बता चुके हैं त्यान रखें यदि आप कोई नई company बनाते हैं और उसमें शुरू से ही manual method रखते हैं तो फिर इस तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी चले अब बात करते हैं manual voucher numbering का उपयोग करने से होने वाले lab के बारे में इसका फायदा यह है कि हमने जो vouchers record किये हैं यदि उनमें से बीच के किसी voucher को delete कर देते हैं या बीच में कोई number छूट गया है यानि खाली है और आप उस पर नया voucher बना देते हैं तो अन्य किसी voucher के numbers पर इसका कोई effect नहीं पड़ता है इस method का एक disadvantage भी है वो ये कि vouchers बनाते समय यदि हम बीच का कोई voucher number skip कर देते हैं तो tally की तरफ से हमें किसी भी प्रकार की कोई warning नहीं मिलती है जैसे हमने एक, दो, तीन, चार number तक voucher बनाए और उसके बाद सीधे 11 number टाइप कर दिया तो tally पीच के numbers छोड़ कर 11 number का voucher बना देगा और आपको कोई warning भी नहीं मिलेगी तो ये तो थी तीसरी method अब बात करते हैं दूसरी method automatic manual override की ये method पहली method जो की automatic है और तीसरी method जो की manual है उनका combination है यानि दोनु methods को मिला कर इसे बनाया गया है जैसा कि आपको पता है automatic में tally अपने आपसे ही voucher number एक के बाद दो, दो के बाद तीन यानि क्रम में number देते जाता है इसी तरह हमने manual में देखा था कि voucher के number का पूरा control हमारे पास होता है इसमें आप अपनी सुविधा के अनुसार voucher पर number type कर सकते हैं अब यह जो दूसरी method है जो कि automatic और manual का combination है इसमें voucher number तो automatic आते हैं पर यदि आप उन्हें बदलना चाहें तो manually बदल भी सकते हैं यहाँ इस method को समझने के लिए हम एक और नई company Sun Enterprises ले रहे हैं आईए अब देखते हैं कि automatic manual override method कैसे काम करती है उसके लिए हम voucher type alteration screen पर चलते हैं अब यहाँ हम automatic manual override select कर लेंगे अब हम prevent duplicates option को भी yes कर लेंगे इसके बाद अगला option है use advanced configuration इसके बारे में हम आपको इसके पहले part में बता चुके हैं यदि आप इस option का उपयोग करना चाहते हैं तो इसे yes कर लें हम इसे no ही रहने दे रहे हैं और अब यह save कर लेते हैं चलिए अब voucher creation screen पर चलते हैं यह देखिए अब voucher number one अपने आप आ रहा है हम इसे change करके two, three या कोई और number दे सकते हैं हम वापस one कर लेते हैं और पूरा voucher बना लेते हैं देखिए अब voucher number one बनने के बाद two भी अपने आप आ रहा है यह हम पूरा voucher बना रहे हैं अब यह देखिए अगला voucher number three आ रहा है अब मालेज यह हम इसे change कर देना चाहते हैं तो manually हम इसको 10 कर देते हैं और पूरा voucher बना लेते हैं अब देखिए चुकि अभी हमने voucher number 10 डाला था तो अगला voucher number automatically 11 आ रहा है तो यहां हम आपको यह बताना चाहते हैं कि यदि हम गलती से या किसी और कारण से जो भी numbering चल रहे हैं उसको छोड़कर आगे का किसी और number का voucher बना लेते हैं तो tally उस number के voucher को भी accept कर लेता है और उसके बाद voucher numbering उसी के आगे के number से शुरू कर देता है अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और बाते समझ लेते हैं यदि हमने पिछले financial year या इस financial year में automatic numbering method द्वारा कुछ vouchers बना लिये हैं और अब automatic manual override method को select करते हैं तो जैसा के आपने manual method में देखा था उसी तरह यहां भी पिछले सभी vouchers की numbering गड़बड हो जाएगी इसका भी solution वही है कि आप अपनी company में एक नया voucher type जैसे कि cells, auto, oblique manual या किसी और नाम से नया voucher type बना लें और उसमें automatic की स्थान पर automatic manual override method को select कर लें और फिर उसमें voucher बनाएं नया voucher कैसे बनाते हैं यह हम आपको पहले ही बता चुके हैं हाँ, यदि आप कोई नई company बनाते हैं और उसमें शुरू से ही automatic manual override method को select करते हैं तो इस तरह की कोई दिक्कत आपको नहीं आईगी चलिए अब बात करते हैं उन सभी फायदों की जो की automatic manual override numbering का उप्योग करने से होते हैं पहला फायदा तो यह है कि इसमें automatic method की तरह ही numbering आती है दूसरा, manual method की तरह इसमें voucher number पर आपका पूरा control रहता है तीसरा, हमने जो vouchers record किये हैं यदि उन में से बीच के किसी voucher को delete कर देते हैं या बीच में कोई number छूट गया है यानि खाली है और आप उस पर नया voucher बना देते हैं तो अन्य किसी voucher के number पर इसका कोई effect नहीं पड़ेगा इस method का एक disadvantage भी है वो ये कि vouchers बनाते समय यदि हम बीच के कोई voucher number स्किप कर देते हैं तो टैली की तरफ से हमें किसी भी प्रकार की कोई warning नहीं मिलती है जैसे कि हमने 1,2,3,4 number तक voucher बनाए और उसके बाद सीधे 11 number टाइप कर दिया तो टैली बीच के numbers छोड़ कर 11 number का voucher बना देगा और आगे की numbering उसके आगे शुरू हो जाएगी तो अभी आपने देखा कि automatic manual override method किस तरह से काम करती है चलिए अब बात करते हैं चौथी method की जो है multi-user auto इसके लिए हम वापस voucher type alteration screen पर चलते हैं सामानिता हम education version या single user license जो की silver license होता है उस पर काम करते हैं पर कई लोगों के यहां multi-user license यानि gold license पर काम होता है ये method उनहीं के लिए उपयोगी है और इसलिए इस method का नाम भी multi-user auto है इसकी उपयोग को हम एक उधारण से समझ लेते हैं मान लेजिए हम multi-user पर काम कर रहे हैं और हमारे पास cells की entry करने के लिए तीन operators हैं मोहन, सोहन और मुकेश अब ये तीनों एक ही समय पर cells की entry कर रहे हैं और तीनों की computer पर cells voucher का number 25 आ रहा है यदि मोहन ने सबसे पहले cells की entry पास कर दी तो 25 नंबर का voucher तो save हो गया और जब सोहन और मुकेश प्रयास करते हैं तो उन्हें टली की तरफ से एक warning आती है कि voucher number 25 पहले ही उप्योग किया जा चुका है नया number 26 होगा यदि आप चाहते हैं कि इस तरह की कोई warning ना आए और अपने आप आगे के number पर voucher save हो जाए तो आप इस option का उप्योग कर सकते हैं इसका उप्योग करने से self voucher number के सामने number की जगह पर auto लिखा हुआ आएगा और तीनों users बिना किसी warning के entry पास कर सकेंगे चलिए अब बात करते हैं पांचवी method none की इसका हमें कोई उप्योग नहीं है क्योंकि यदि हम none select करते हैं तो voucher पर कोई number ही नहीं आएगा यानि none select करने पर जैसा कि आप देख रहे हैं voucher numbering का option ही बंद हो गया है त्यान रखें तैली पर bill बनाते समय बिल पर number आना ज़रूरी है क्योंकि बिना bill number के customer को bill देने का कोई मतलब ही नहीं है तो दोस्तों इस अध्याय में बस इतना ही दन्यवाद